अब data science की सीरीज में अभी हम लोग पढ़ रहे हैं python for data science, जिसमें हम काफी सारी लाइब्रेरीज पढ़ चुके हैं, काफी सारी इन द सेंस हम नमपाई पढ़ चुके हैं, पांडास पढ़ चुके हैं। आज की वीडियो में हम पढ़, और अभी हम कौन सी पढ़ रहे हैं, matplotlib पढ़ रहे हैं, जिसके अंदर हम काफी चीजें देख चुके हैं। आज हम क्या देखेंगे, बार चार्ट किस तरह से बनाया जाता है, ठीक है ना। हमने एक नॉर्मल ग्राफ बनाना सीख लिया था, लाइन ग्राफ हमने बनाना सीख लिया था, उसमें काफी सारी प्रॉपर्टीज भी देखी थी। एक ग्राफ के अंदर हमने दो मल्टीपल लाइंस भी बनाना सीख ली थी, ठीक है। अब आज की वीडियो में हम कुछ इस तरह के ग्राफ बनाना सीखेंगे, जिसमें हमें सबसे पहले शुरुआत करेंगे Bar Graph से, ठीक है। एक सिंपल बार्स कैसे बन सकते हैं, इसी तरह से हम देखेंगे कि हम मल्टीपल बार्स कैसे बना सकते हैं एक ही ग्राफ के अंदर, ओके। तो इस तरह का हमें कुछ बनाना है। ये क्या है, हमारी सपोज क्लासेस हैं या कुछ भी group one, group two, group three, group four है, ओके। और ये क्या है, उनका कोई एवरेज रिजल्ट या एवरेज स्कोर है, ओके। ये हो सकता है ये जो ब्लू लाइन है वो रिप्रेजेंट कर रही है मेल के स्कोर को, और ये जो ऑरेंज लाइन है वो फीमेल के स्कोर को रिप्रेजेंट कर रही है। अब ऐसा कुछ भी हो सकता है, ऐसा जरूरी नहीं है, ये सिर्फ मैंने एक एग्जाम्पल आपको दिया है, ठीक है। तो हम स्टार्टिंग करते हैं। देखो यहाँ तक मैंने कल आपको बता दिया था, ओके, मतलब प्रीवियस वीडियो में बता दिया था। अब हम बढ़ते हैं आगे, ओके। तो अब हम इसी चीज को आगे ले जाते हैं। आगे हमें क्या करना है, जैसा कि आपको पता ही है कि हमें matplotlib इसकी तो जरूरत है ही, तो हम इतने डेटा को क्या कर लेते हैं, पहले कॉपी कर लेते हैं, ओके। तो इतने डेटा को हमने क्या कर लिया है, यहाँ पर कॉपी कर लिया है, ठीक है। इसके बाद में देखो ये क्या है, हमारी क्लासेस है, ठीक है। ये है एवरेज वन, एवरेज वन मतलब जो कि टर्म वन का रिजल्ट था, ये टर्म टू का रिजल्ट था। चलो हम एक काम करते हैं, इसको मेल रिजल्ट देख लेते हैं, मतलब जो मेल स्टूडेंट्स है उनका रिजल्ट, और ये जो रिजल्ट है उसको फीमेल स्टूडेंट्स का रिजल्ट देख ले मान लेते हैं, ओके। इतना काम हमारा हो चुका है। इसके बाद हमने और क्या किया था, तो इसके बाद सपोज हमने जैसे कि यहाँ पे वाई लिमिट ली थी, तो यहाँ पर भी हम क्या ले लेते हैं, वाई लिमिट ले लेते हैं। भाई थर्टी से हंड्रेड के बीच में ही परसेंटेज आएंगे, तो वाई एक्सिस में थर्टी से हंड्रेड तक के जो बार्स हैं, जो पॉइंट्स है वो अपने आप क्या हो जाने चाहिए, बार्स नहीं पॉइंट्स जो है वो अपने आप क्या हो जाने चाहिए, बन जाने चाहिए। तो इतना काम हमने कर लिया जो कि हमने पहले भी किया था, ओके। इसके बाद हम बढ़ते हैं आगे, हम सिंपल ग्राफ बना, सिंपल Bar Graph बनाते हैं। तो उसके लिए आपको P L T dot plot जहां आप लिख रहे थे उसकी जगह आपको क्या लिखना है, बार लिखना है, ओके। इसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हम एक्स एक्सिस पे चाहते हैं क्लासेस आनी चाहिए, और वाई एक्सिस पे हम क्या चाहते हैं, क्या आने चाहिए, मेल के जो परसेंटेज है वो आने चाहिए। तो यहाँ पे हमने दे दिया M A L E, okay. अब हम क्या करते हैं, इतना काम हमारा हो चुका है। अब हम यहाँ पे लिखते हैं P L T dot show हम लिख लेते हैं। अब हम देखते हैं हमारा आउटपुट कुछ किस तरह से आ रहा है। तो आप देख सकते हो कि हमारा जो आउटपुट है वो कुछ ऐसा आ रहा है, ठीक है। इसकी विड्थ हमें थोड़ी सी ज्यादा लग रही है, तो हम एक काम करते हैं, इसकी विड्थ को थोड़ा सा कम कर देते हैं। तो विड्थ हमने दे दी है इसकी जीरो पॉइंट फाइव दे दी है। अब हम देखते हैं हमारा आउटपुट किस तरह से आ रहा है। तो आप देख सकते हो विड्थ थोड़ी सी कम हो चुकी है, ठीक है।
विड्थ हमारी कम हो गई, इतना काम तो हमारा हो गया। कलर भी हमें चेंज करना है तो चलो हम कलर भी चेंज कर देते हैं। तो colour is equals to suppose मैंने यहाँ पे दे दिया है रेड तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो बड़ा ही बेकार कलर लग रहा है ये, पर चलो हमने इसका कलर चेंज करके इसका कलर दे दिया है रेड ओके एक और चीज़ होती है, यहाँ पे हम दे सकते हैं edge colour is equals to मैंने दे दिया सपोज़ ब्लू दे दिया है तो यहाँ पे बी एल यू ई मैंने दे दिया। अब हम देखते हैं क्या हो रहा है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक बाउंड्री बन चुकी है जिसका कलर क्या आ चुका है, ब्लू आ चुका है, एज कलर, ठीक है। इतना काम हमारा हो गया। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे एक्सटिक्स देने हैं। मतलब मैं यहाँ पर नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ ना देके जैसे कि पहले हमने किया था वैसे ही हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, एक्सटिक दे देते हैं। तो इसी लाइन को हम क्या कर देते हैं, कॉपी कर देते हैं और यहाँ पर नीचे क्या कर देते हैं, हम पेस्ट कर देते हैं। कहाँ पर, यहाँ पर आकर हमने इसको पेस्ट कर दिया है। ओके, अब हम इसको रन करके देखें तो अब आप देख सकते हो कि इनके जो टिक्स हैं वो भी आ चुके हैं। ठीक है, एक और काम करते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे क्या दिया है, थर्टी से लेकर हंड्रेड तक कुछ इस तरह से दिए हैं परसेंटेज, मतलब ये वाई लिम का यूज किया है। इसकी जगह हम नमपाई अरे का यूज कैसे कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम आए, यहाँ पे हमने लिखा इंपोर्ट और फिर यहाँ लिख दिया नमपाई एस एन पी, ये हमने कर दिया। अब वहाँ पर आपने अगर नमपाई लाइब्रेरी अच्छी तरह से पढ़ी हो तो उसमें ए रेंज करके क्या था, फंक्शन था, उसी का हमें यहाँ पे क्या करना है, यूज करना है। तो यहाँ पर हम आ जाते हैं, यहाँ पे टोटल देखो हमारी जो क्लासेस हैं, देखो हम यहीं पे हम क्या दे देते हैं, जो हमारी क्लासेस है वो दे देते हैं। तो सपोज हम ग्रुप्स दे देते हैं, चलो क्लासेस को छोड़ते हैं, यहाँ पे हम दे देते हैं ग्रुप। तो ये है हमारा जी वन नाम का ग्रुप, तो ये हो गया हमारा जी वन नाम का ग्रुप। ये हो गया हमारी कंपनी, तो यहाँ सॉरी जी टू नाम का ग्रुप, तो यहाँ पे हो गया ये जी टू नाम का ग्रुप। इसी तरह से ये हो गया हमारा जी थ्री नाम का ग्रुप, इसी तरह से ये हो गया हमारा जी फोर नाम का ग्रुप हो गया। ठीक है, ये हमने कर दिया। अब यहाँ पर हम यहाँ देखो हमने वाई एक्सिस के लिए तो चलो वाई लिम का यूज कर लिया, एक्स एक्सिस में देखो हमने ये लेबल्स बता दिए भाई जी वन पहला ग्रुप है, जी टू दूसरा है, जी थ्री तीसरा है और जी फोर फोर्थ ग्रुप है। ठीक है, लेकिन यहाँ पे पोजिशनिंग के लिए देखो हम एक काम करते हैं, यहाँ पर एनपी अरे का यूज कर, एनपी का हमें यूज करना है। ओके, तो यहाँ पे हमने लिख दिया x is equals to N P dot A range. Okay, और यहाँ पर हमने क्या लिख दिया, L E N of classes. Okay, तो क्लासेस की लेंथ कितनी है, फोर है। ठीक है, तो अब हमारा ए रेंज फंक्शन वर्क करेगा जिसमें हमने अपर लिमिट क्या दी है, फोर दी है। ओके, और यहाँ पर हम क्लासेस के प्लेस पे, ये एक्स टिक्स को अभी हमें हटा देना है। ठीक है, क्लासेस के प्लेस पे हमें यहाँ पर क्या लिख देना है, क्लासेस के प्लेस पे हमें यहाँ पे लिख देना है एक्स। यहाँ पे क्या लिख देना है, एक्स लिख देना है। ठीक है, अब हम इसको करके देखते हैं रन। अब इसको हमने रन किया तो आप देख सकते हो जीरो वन टू थ्री। ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि जो फोर होता है, क्योंकि लेंथ ऑफ क्लासेस क्या थी फोर, और वो क्या है एक्सक्लूडेड है। ठीक है, अब आपको लगेगा ये तो पहले जैसा ही काम हो गया, तो अब हमें यहाँ पे क्या देना है, वापस वही G one G two G three and G four देने हैं। तो वो हम कैसे देंगे, ही टिक्स का ही यूज करेंगे, लेकिन यहाँ पर हमें अब क्या दे देना है, एक्स दे देना है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने क्या दे दिया, एक्स दे दिया।
और लेबल्स इज इक्वल्स टू हम सीधे ही क्या देंगे, क्लासेस दे देंगे। क्यों दे देंगे, क्योंकि क्लासेस के अंदर यही सारी चीजें हमारी क्या है, स्टोर्ड हैं। Okay, colour is equals to मैंने दे दिया व्हाइट। इसको हम रन करते, देखो मैं फिर से इस चीज को आपको एक बार समझा दूंगी। तो यहाँ आ गया हमारा G one, G two, G three, G four. देखो टिक का ही हमने क्या किया है, यूज किया है, लेकिन अब हमारे एक्स में जो डेटा है, देखो एक्स का जो हमारा डेटा है वो यहाँ से जनरेट हो रहा है, that is zero one two and three यहाँ से जनरेट हो रहा है। उसी के करस्पॉन्डिंग हम क्या कर रहे हैं, प्लॉटिंग कर रहे हैं। ओके, ऐसा हमने क्यों किया अभी समझ में आ जाएगा, ठीक है। और टिक्स जो है वो हमारे कहाँ से आ रहे हैं, आप चाहो तो सीधे आप यहाँ पे भी क्या दे सकते हो, G one, G two, G three, G four दे सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये क्योंकि हम ऑलरेडी बना चुके हैं तो उसी का हमने यहाँ पे क्या कर लिया है, यूज कर लिया है, ठीक है। तो हमारे जो टिक्स होंगे वो कुछ इस तरह से होंगे जिसका कलर क्या होने वाला है, व्हाइट होने वाला है। अब हम एक काम करते हैं, ये तो हमने किसके लिए बनाया, मेल के लिए बनाया है। अब फीमेल के लिए हम एक ग्राफ बनाते हैं, तो इसको हमने क्या किया है, कॉपी किया है, ओके, और इसी को हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, तो यहाँ पर अब आपको क्या करना है, एक्स तो वही रहेगा, ठीक है, हमारे ग्रुप्स तो वही है, ओके, हमारे ग्रुप्स वही है, जी वन है, जी टू है, जी थ्री है और जी फोर है, ओके। अब उसमें मेल का आपका डेटा जो है वो प्लॉट हो चुका है। अब हमें फीमेल के डेटा को क्या करना है, प्लॉट करना है। तो यहाँ पे हमने दे दिया फीमेल दे दिया, ओके। विड्थ इसकी भी अभी हम 0.5 ही रखते हैं, ओके। कलर इसका रेड की जगह हम क्या दे देते हैं, इसका कलर हम दे देते हैं सपोज ब्लू दे देते हैं, ओके। तो ये इसका कलर हमने क्या दे दिया है, ब्लू दे दिया है। अब हम इसको रन करके देखते हैं कि आउटपुट क्या आ रहा है। तो अब यहाँ पर अगर आप देखो तो ये क्या हो रहा है, सर एक्चुअली क्या हो रही है, स्टैकिंग हो रही है, मतलब ओवरलैप हो गया, डेटा क्या हो चुका है, ओवरलैप हो चुका हो गया है, ठीक है। अब आप क्या चाहते हो, अब आप डेटा को चेंज करके भी थोड़ा बहुत देख सकते हो। देखो यहाँ पे ये फीमेल दिया है ना, अब इसी के डेटा को थोड़ा बहुत चेंज करके सपोज आप इसको 97 दे दो या 99 दे दो, कुछ भी आप दे दो, और आप देख सकते हो कि आपका जो डेटा है वो क्या हो रहा है, ओवरलैप हुआ है, ओके, मतलब स्टैक हुआ है। अब आप चाहते हो कि साइड बाय साइड आना चाहिए, यहाँ पर मेल का, यहाँ पर फीमेल का, यहाँ पर मेल का, यहाँ पर फीमेल का, तो वो हम कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए देखो ये जो एक्स लिखा है ना उसका वही रीजन, रीजन था, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी विड्थ क्या है, 0.5 है, ठीक है। अब आप इसी में क्या कर सकते हो, प्लस 0.5 कर सकते हो। अब हम देखते हैं हमारा जो डेटा आ रहा है, ग्राफ आ रहा है, वो कैसा आ रहा है। तो आप देख सकते हो आपका जो ग्राफ आ रहा है, देखो ये मेल का डेटा, ये फीमेल का, male female male female male female, लेकिन ये जो हमारा जी वन जी टू ये टिक्स है ना वो सही पोजीशन पर नहीं आए हैं, ओके। तो अब क्या किया जाए, तो अब आप देख रहे हो कि देखो इसकी विड्थ थी 0.5 थी, ठीक है, 0.5 के सेंटर में आ रहा है, आ रहा है, ठीक है। मैं चाहती हूँ वो यहाँ पर आना चाहिए, तो क्यों ना मैं इसमें 0.25 को क्या कर दूं, ऐड कर दूं, ठीक है। इसी में मैं क्या कर दूं, 0.25 को अगर मैं ऐड कर देती हूँ तो उस केस में देखते हैं कि हमारे ये जो लेजेंड्स हैं मतलब जो टिक्स हैं वो सही पोजीशन पर आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। तो अब आप देख सकते हो, देखो ये जी वन आ गया, ये जी टू आ गया, ये जी थ्री आ गया, ये जी फोर आ गया। अब इसमें और भी स्पेसिंग, बीच में लेबल लाना हो तो ये भी बहुत सारी चीजें हम यहाँ पे कर सकते हैं। तो पहले हम लेजेंड्स ले आते हैं यहाँ पे, तो उसके लिए हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, कॉमा लगाकर लेबल इज इक्वल्स टू मैंने यहाँ पर क्या दे दिया है, यहाँ पे दे देना है मुझे मेल, एम ए एल ई, ठीक है। और यहाँ पर मुझे क्या दे देना है, कॉमा लगाकर L A B E L is equals to female, तो F E M A L E मैंने दे दिया, ठीक है। इसके बाद मुझे यहाँ पे लास्ट में क्या कर देना है, P L T dot L E G E N D legend लिख लेना है, ओके। अब हम इसको रन करके देखते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपके लेजेंड्स भी आ चुके हैं, ठीक है ना। अगर आपको विड्थ को थोड़ा सा कम करना है तो विड्थ को आप कम कर सकते हो और यहाँ पे भी आप विड्थ में चेंजेस कर सकते हो। सपोज यहाँ पे हमने दे दिया 0.2, यहाँ पर हमने क्या दे दिया 0.2 दे दिया और यहाँ पर हमने क्या दे दिया 0.1 दे दिया। अब हम देखते हैं हमारा ग्राफ जो है वो किस तरह से बन रहा है। तो अब हमारा जो ग्राफ है वो कुछ इस तरह से प्लॉट हो रहा है। अब ये इतने दूर दूर क्यों हुए, क्योंकि यहाँ पे मैंने प्लस जीरो पॉइंट फाइव कर दिया, तो उसकी जगह पे अगर हम ऐसा कर देते हैं तो अब आप देख सकते हो आपका आउटपुट बिल्कुल व्यवस्थित आ रहा है, ओके।